तो आप चालू meeting में भी अपने video का बैकग्राउंड बदल सकते हैं कुछ इस तरह से। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी meeting चालू है आपके सामने और मैं क्लिक कर रहा हूँ, अलग अलग बैकग्राउंड मेरे सामने यहाँ पे प्रेजेंट हो रहे हैं। ये है Google Meet का कमाल दोस्तों। आप अपनी कंपनी का लोगो भी यहाँ पे रख सकते हैं, आप ढेर सारे बैकग्राउंड भी रख सकते हैं और कोई भी आपको पूछेगा सर आप है कहाँ पे अभी, कहाँ से meeting ले रहे हो। और ये Google Meet आपके लिए बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है। आप ढेर सारे लोगों के साथ फ्री में बात कर सकते हैं, फ्री में उनको पढ़ा सकते हैं ऑनलाइन बिना किसी फीस के। जी हाँ तो दोस्तों, आपको किसी की meeting लेनी है, आपको किसी को कुछ चीज़ समझानी है, किसी को कुछ चीज़ पढ़ानी है, लेकिन फिजिकली नहीं, मतलब उसके पास फिजिकली प्रेजेंट रह के नहीं, आपको डिजिटली उसे पढ़ानी है, तो आप Google Meet का इस्तेमाल कीजिए ना, फ्री प्लेटफॉर्म। जी हाँ, बिल्कुल फ्री प्लेटफॉर्म है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आज की video में मैं आपको बताने वाला हूँ Google Meet का प्रॉपर और complete use. तो चलिए, इंतजार किस बात का, चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों इंट्रो पार्ट में मैंने आपको बताया कि भाई हमें Google Meet सीखना है। बेसिकली एक गूगल की तरफ से फ्री प्लेटफॉर्म है जहां पे ऑनलाइन आप फ्री में किसी को कुछ चीज़ पढ़ा सकते हैं, समझा सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं डिजिटली, राइट। और उसके लिए आपको कुछ पे करने की ज़रूरत नहीं, बिल्कुल फ्री है। बस आपके पास जीमेल का अकाउंट होना चाहिए, that's it, इतना ही है। आप मोबाइल से भी आप ये meeting ले सकते हैं, आप कंप्यूटर से भी ले सकते हैं। मैं कंप्यूटर के ऊपर सारे फीचर्स दिखा रहा हूँ, तो वैसे आप मोबाइल पे भी एक्सेस कर सकते हैं। आ, हाँ, कंप्यूटर पे थोड़े से ज़्यादा फीचर्स मिलेंगे आपको, मोबाइल पे थोड़े कम मिलेंगे, लेकिन आप ऑनलाइन meeting ले सकते हैं, ऑनलाइन लेक्चर्स ले सकते हैं। अगर आप एक टीचर हो तो ऑनलाइन लेक्चर लेने के लिए आपको बहुत यूजफुल रहता है ये। साथ ही में अगर आप एक office में सीनियर हो तो आप meeting भी इस पर कंडक्ट कर सकते हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जिनको लोगों से हेल्प लेनी है लेकिन उनको Google Meet use करना नहीं आता है। तो मैं अगर किसी को कुछ चीज़ एक्सप्लेन करना चाहता हूँ तो मैं उनको बोलता हूँ यार Google Meet पे आ जाओ, मैं लिंक भेजता हूँ। वो बोलते हैं यार सर Google Meet क्या है, हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा क्या, क्या है ये बेसिकली। देखिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस video में सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको डेस्कटॉप पे दिखाता हूँ। डेस्कटॉप पे बिल्कुल इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं, आप ब्राउजर में Google Meet को चालू कर सकते हैं और आप मोबाइल के ऊपर Google Meet का एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, जहाँ पे आप मोबाइल पे डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं इसे भी। तो डेस्कटॉप के ऊपर आपको करना क्या है, ब्राउजर में आने के बाद आपको ब्राउजर में सर्च करना है Google Meet. जैसे आप सर्च करोगे यहाँ पे आप देख सकते हैं meet dot google dot com, right. Okay, मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा। आपका एक ईमेल अकाउंट यहाँ पे लॉगिन होना चाहिए, ये बात याद रखो। यहाँ पे आप राइट साइड पे लोगो देख सकते हैं, मेरा एक ईमेल अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन है। तो यहाँ पे आ रहा है न्यू meeting या एंटर कोड और लिंक। तो आपको किसी ने अगर meeting लिंक भेजी है तो उसका कोड आप यहाँ पे डाल सकते हैं ज्वाइन करने के लिए। लेकिन अगर आप क्रिएट कर रहे हो किसी के लिए meeting तो आप न्यू meeting पे जाइए। यहाँ पे ऑप्शन मिलेंगे आपको। क्या ऑप्शन मिल रहे हैं देखिए, create a meeting for later, तो आप ये मीटिंग फ्यूचर के लिए तैयार कर सकते हैं। मीटिंग की लिंक आप शेयर करो लोगों के साथ और एक पर्टिकुलर टाइम के बाद आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। स्टार्ट एंड मीटिंग इंस्टेंट, अभी के अभी मीटिंग चालू करो और schedule in Google calendar, Google calendar में से स्केड्यूल कर लो, जो कि एक पर्टिकुलर स्केड्यूल होने के बाद गूगल कैलेंडर जो जो यूज़ करता है, सपोज आपने जिसके साथ शेयर किया वो गूगल कैलेंडर में देखेगा अरे हाँ मेरा आज मीटिंग है। अगर आप गूगल कैलेंडर यूज़ करते हो तो गूगल कैलेंडर के ऊपर एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा कि किस तरह से उसे, बहुत ईजी वैसे भी, लेकिन बनाऊंगा, अगर आप चाहते हो तो comment section में लिख देना। तो वैसे यहाँ पे फिलहाल स्टार्ट एंड इंस्टेंट मीटिंग आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ये मैं बता रहा हूँ क्योंकि इंस्टेंट मीटिंग स्टार्ट करके हम देखेंगे कौन कौन से ऑप्शन हमें Google Meet प्रोवाइड करता है, वही तो देखना है, राइट। तो स्टार्ट एंड इंस्टेंट मीटिंग पे जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर एक नोटिफिकेशन आ चुका है कि भाई ये कैमरा और माइक्रोफोन यूज़ करने के लिए आपको पूछ रहे हैं। ऑफकोर्स हमें ये यूज़ करने के लिए अलाउ करना पड़ेगा, अगर हम अलाउ नहीं करेंगे हमारा कैमरा और माइक्रोफोन तो प्रॉब्लम क्या होगा। देखिए अभी कैमरा आ चुका है, रिकॉर्डिंग चल रहा है यहाँ पे, फिलहाल मैं यहाँ पे दिखाई दे रहा हूँ, कितना फ़र्क आ रहा है ना। देखिए कैमरा से रिकॉर्डिंग और ये वाला जो डेस्कटॉप का कैमरा है मेरा, मॉनिटर के ऊपर कैमरा मैंने लगाया, वो इतना क्वालिटी नहीं है बट ठीक ठाक है। तो यहाँ पे आ, वो पूछ रहा है brighten your video, try now not now, brighten वगैरह नहीं करना है, रहने दो, ठीक ठाक है अभी यहाँ पे दिख रहा है। अब यहाँ पे वीडियो आ चुका है क्योंकि मैंने अलाउ किया, और यहाँ पे नीचे ऑप्शन भी आ रहा है कि भाई आपको माइक्रोफोन ऑफ रखना है या वीडियो वीडियो ऑफ रखना है। तो ये देखिए कैमरा इज ऑफ, मैं नहीं दिखाना चाहता मेरा फेस तो मैं कैमरा ऑफ करूँगा, और अगर मैं चाहता हूँ दिखाना तो रख दूंगा। और यहाँ पे मैं माइक्रोफोन को बंद करना चाहूँगा तो ये भी बंद हो जाएगा, राइट, Google Meet के अंदर। और यहाँ पे जो मैं बोल रहा हूँ ये देखिए फ्रीक्वेंसी भी चेक हो रहा है, यहाँ पे दिख रहा है कि आपका ऑडियो चालू है कि नहीं चालू है। अगर आप मोबाइल से कनेक्ट करते हो तो वहाँ पे कोई प्रॉब्लम ही नहीं आता क्योंकि कैमरा और माइक डायरेक्ट होता है, लेकिन डेस्कटॉप पे हो तो आपको माइक लगाना पड़ेगा, और लैपटॉप पे है तो वहाँ पे तो कैमरा रहता ही है, माइक भी माइक्रोफोन भी रहता है। सो ये आपको मैंने पहले बता दिया कि इस तरह की स्क्रीन आपके सामने आएगी, meeting is ready. Okay, so meeting ready है। यहाँ पे मीटिंग का एक लिंक आपको दिखाई दे रहा है, राइट। इस लिंक को, यहाँ पे लिंक दिखाई दे रहा है ना, इस लिंक को आपको क्या करना है, शेयर करना है जिनको आप कुछ पढ़ाना चाहते हैं। जैसे आपके कोई स्टूडेंट्स है उनके साथ ये लिंक उनके ग्रुप में ये शेयर करना है, या फिर आप जिनके साथ मीटिंग लेना चाहते हैं उनके साथ ये लिंक आपको व्हाट्सएप पे, ईमेल पे, जैसा भी हो सकता है, आप जिस नेटवर्क पे वो अवेलेबल है, टेलीग्राम पे है, तो यहाँ से इसको कॉपी करना है और उसे शेयर कर देना है। फिलहाल मैं मीटिंग के अंदर खुद ज्वाइन हो जाता हूँ। ओके, अभी मैं यहाँ पे ज्वाइन हो चुका हूँ, यहाँ पे भी लिंक आ चुका है, ये देखिए यहाँ से भी कॉपी कर सकते हैं, और वो बता रहा है यहाँ पे नीचे ऑप्शन आपको कि भाई आप इस लिंक को शेयर कीजिए या फिर ऐड अदर्स, या ऐड अदर्स पे क्लिक करके आप यहाँ पे ईमेल आईडी पे शेयर कर सकते हैं, राइट। नीचे आपको ईमेल आईडी दिखाई देंगे, उस पर आप शेयर कर सकते हैं, भाई किस किस ईमेल पे शेयर करना चाहते हैं आप उस पर शेयर कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं यहाँ पे कॉपी कर रहा हूँ और इसे मैं व्हाट्सएप पे शेयर कर देता हूँ।
तो व्हाट्सएप पे एक ग्रुप में मैंने इस लिंक को डाल दिया है, तो इस ग्रुप में अभी जो लोग हैं वो इसे ज्वाइन करेंगे। फिलहाल इस ग्रुप में मैं अकेला ही हूँ। तो ये ग्रुप स्पेशली मैंने बनाया, अब मैंने उसे ग्रुप में डाल दिया व्हाट्सएप पे। अब मैं यहाँ पे मोबाइल की स्क्रीन में साइड में दिखाता हूँ आपको, क्योंकि ये मोबाइल में मैंने भेजा आपको दिखाने के लिए स्पेशली। मैं इसको मोबाइल से ज्वाइन करता हूँ। तो मैं यहाँ पे मोबाइल पे लिंक पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ढेर सारे ईमेल आईडी आएंगे। मेरे मोबाइल में जितने लॉगिन है वो पूछ रहा है कि कौन से ईमेल आईडी से आप इसे एक्सेस करना चाहते हैं। मैं कोई भी एक ईमेल आईडी यहाँ पे टैप करूँगा। यहाँ पे बाकी की ईमेल आईडी मैंने ब्लर रखे फॉर सिक्योरिटी रीज़न, और कोई भी एक ईमेल आईडी से मैं यहाँ पे ज्वाइन कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे इसे ज्वाइन कर रहा हूँ आस्क टू ज्वाइन ऑप्शन से। यहाँ पे आप देख सकते हैं मोबाइल में भी वैसे ही आ रहा है, मोबाइल की स्क्रीन भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, मोबाइल में भी सेम चीज़ आ रही है, राइट, जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा था डेस्कटॉप के ऊपर। तो मोबाइल मेरा कैमरा दिख रहा है, तो कैमरा मैं बंद करना चाहता हूँ तो बंद कर सकता हूँ, और माइक्रोफोन बंद करना चाहता हूँ तो माइक बंद कर सकता हूँ। फिलहाल आस्क टू ज्वाइन पे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। जैसे मैं आस्क टू ज्वाइन करूँगा, जैसे मैंने जिसको लिंक भेजी वो आस्क टू ज्वाइन करेगा, जितने भी लोग हैं आस्क टू ज्वाइन करेंगे। तो ये देखिए डेस्कटॉप के ऊपर देखिए, अभी डेस्कटॉप के ऊपर एक पॉपअप आ रहा है। ये पॉपअप में आपको दिखाई दे रहा है someone wants to join this call. Yes, मैं इसे क्या करना चाहता हूँ, someone wants to join this call, मैं इसे एडमिट करना चाहता हूँ। अगर ये मेरे पहचान का है तो ऑफकोर्स मेरे पहचान का है ये, राइट। अगर आपके पहचान का नहीं तो आप इसे डिनाई भी कर सकते हैं, एडमिट कर देते। अब यहाँ पे एक काम कर देता हूँ, मोबाइल का साउंड रिपीट आ जाएगा, बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पे रिपीट साउंड ना आए इसीलिए मैंने यहाँ से म्यूट किया है, नहीं तो आपको कुछ सुनाई नहीं देगा बेसिकली। अब ये मोबाइल से भी video मेरा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, एक meeting में यहाँ पे ज्वाइन हो गया। अभी आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए मैं video भी बंद कर देता हूँ इसका, मोबाइल का video और ये दोनों भी video बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं दो लोग यहाँ पे ज्वाइन है, यस और यू, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा video मेरे ही चेहरे दिखाई देंगे सब जगह पे, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। इसीलिए यहाँ पे आपको एस जो दिखाई दे रहा है, जो ज्वाइन करने के लिए जिस Student को मैंने बोला था वो यहाँ पे ज्वाइन हो चुका है, अभी आपको दिखाई दे रहा है, राइट, इस तरह से। ओके, अब मैं चाहता हूँ कि जो Student है उसको मैं कुछ पढ़ाऊँ, राइट। तो मैं यहाँ पे मेरा माइक्रोफोन ऑन करूँगा और बोलना चालू करूँगा। यहाँ पे मैंने फ़िलहाल म्यूट रखा है कंफ्यूजन दूर करने के लिए आपका। तो यहाँ पे मैं माइक्रोफोन ऑन करूँगा और बोलना चालू करूँगा, उससे मेरा आवाज़ सुनाई देगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरी स्क्रीन में उसको दिखाऊँ। मैं मेरे कंप्यूटर पे कुछ पढ़ाना चाहता हूँ ना, जैसे मैं एक्सेल पढ़ाना चाहता हूँ, मैं कुछ और पढ़ाना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाऊँगा प्रेजेंट नाउ में, ये दिखाई दे रहा है प्रेजेंट नाउ, और यहाँ पे योर एंटायर स्क्रीन, देखिए ये जो अकाउंट दिख रहा है ना यू, ये मेरा अकाउंट है और मैं यहाँ से इसे एक्सेस कर रहा हूँ। और जो यस जो सामने दिखाई दे रहा है ये सामने वाला पर्सन है, राइट। तो मैं इसे भी एक मिनट यहाँ पे म्यूट कर दिया, नहीं तो इसमें भी ये आ रहा था, क्योंकि ये माइक से, मोबाइल के माइक से आवाज़ ले रहा था, तो मोबाइल पे मैंने म्यूट कर दिया उसको नीचे। अब यहाँ पे आपको आ, मैं क्या करके दिखा रहा हूँ, मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और योर एंटायर स्क्रीन प्रेजेंट करके दिखाता हूँ। ये देखिए योर एंटायर स्क्रीन, राइट, या फिर अ सिंगल विंडो और टैब। मैं एक विंडो ही प्रेजेंट करना चाहता हूँ तो एक ही विंडो प्रेजेंट होगी, और मैं पूरा स्क्रीन दिखाना चाहता हूँ, मैं जो भी ओपन करूँगा कंप्यूटर के ऊपर वो सारी चीज़ें दिखाई देगी अगर मैं ये चेक करूँगा। और मैं अ विंडो करूँगा तो एक विंडो को जिसको मैं सिलेक्ट करूँगा वही रहेगा। तो यहाँ पे मैं एक ही विंडो दिखाना चाहता हूँ तो मैं विंडो पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं बेसिकली जितनी भी विंडोज़ है वो यहाँ पे दिखाई दे रही है।
आप वंडरशेयर जो स्क्रीन रिकॉर्डर है वो दिखाना चाहते हैं, आप ये मीट का दिखाना चाहते हैं या व्हाट्सअप का जो चालू है मेरा वो दिखाना चाहते हैं या रिमोट का ये video दिखाना चाहता हूँ, तो मैं यही video शेयर करना चाहता हूँ तो यही करूँगा। जो स्क्रीन मुझे शेयर करनी है या फिर मैं चाहता हूँ कि मैं एंटायर स्क्रीन शेयर करूँ तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा योर एंटायर स्क्रीन, तो मेरी पूरी की पूरा जो डेस्कटॉप के ऊपर मैं जो भी काम करूँगा वो शेयर हो जाएगा। मैं यहाँ पे शेयर करूँगा, शेयर करते ही मैं मोबाइल की स्क्रीन पे दिखाता हूँ आपको। अभी मोबाइल पे, यहाँ पे मोबाइल की स्क्रीन पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ ये पूरा का पूरा डेस्कटॉप। मैं इसे मिनिमाइज़ कर देता हूँ, इसे मिनिमाइज़ कर देता हूँ, मैं यहाँ पे सबको मिनिमाइज़ कर देता हूँ। और अभी आप देख सकते हैं मोबाइल की स्क्रीन मैं साइड में दिखा रहा हूँ आपको, मोबाइल पे ये पूरा डेस्कटॉप दिखाई दे रहा है। मैं फुल स्क्रीन करता हूँ मोबाइल के ऊपर और आपको दिखाता हूँ। Now you can check it out. Mobile के ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा का पूरा ये फुल स्क्रीन आ रहा है। एंड जो भी मैं यहाँ पे एक्सेस करूँ, मैं स्टार्ट पे क्लिक करूँगा या जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ ये Student देख पाएगा, ये मोबाइल में देख पाएगा पूरा का पूरा, राइट। इस तरह से वो मोबाइल में मेरा Student या जितने भी Student के साथ मैंने लिंक शेयर की, meeting की, वो यहाँ पे मेरे लेक्चर्स अटेंड कर सकते हैं, राइट। ओके, और स्टॉप शेयरिंग बटन मुझे दिया गया है, मैं यहाँ से स्टॉप शेयरिंग बटन पे क्लिक करता हूँ तो मैं यहाँ पे शेयरिंग स्टॉप करूँगा और अभी आप मोबाइल पे ऊपर कुछ नहीं देख पाएंगे, मतलब वो बस आइकॉन देख पाएगा, मेरा लोगो देख पाएगा, राइट। ओके, राइट, इतना है। अभी दूसरी चीज़ यहाँ पे मैं बोलते समय या कुछ पढ़ाते समय लिंक शेयर करना चाहता हूँ तो यहाँ पे नीचे चैट ऑप्शन दिया, चैट विथ एवरीवन, तो जितने भी meeting में ज्वाइन है उनके साथ मैं यहाँ से चैट कर सकता हूँ। बस मुझे क्या करना है, कोई भी लिंक मुझे शेयर करनी है, जैसे मुझे शेयर करनी मेरे कोर्सेज़ की लिंक, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा। वैसे मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप ऑनलाइन कोर्सेज सीखना चाहते हैं घर बैठे बैठे आईएसओ सर्टिफिकेट के साथ, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, मेरे वेबसाइट की लिंक है जहाँ पे घर बैठे बैठे कंप्यूटर कोर्सेज आईएसओ सर्टिफिकेट के साथ अवेलेबल है आपके लिए दोस्तों। जी हाँ, बहुत ही कम फीस में अवेलेबल है। एक्सेल कोर्स है, गूगल शीट कोर्स है, बहुत सारे कोर्सेस है, आप चेकआउट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जो भी लिंक आप लेना चाहते हैं वो लीजिए। जैसे यहाँ पे मेरे ये सभी चैनल की लिंक मैं शेयर करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और meeting में यहाँ पे देखिए नीचे पेस्ट कर दूंगा, वहाँ से कॉपी किया मैंने ब्राउज़र से, यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, तो ये सभी के साथ शेयर होगी। मोबाइल के ऊपर कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा। मैं स्क्रीन मोबाइल की भी आपको दिखा रहा हूँ। तो ये आपको क्लियर हो चुका है कि भाई आपको इस तरह से यहाँ पे चीज़ें शेयर करने के लिए ऑप्शन मिलता है। तो ये प्रेजेंट स्क्रीन का मैंने आपको बता दिया, प्रेजेंट करना है तो आप पूरी स्क्रीन प्रेजेंट कीजिए। लेकिन आप चाहते हैं यार कोई व्हाइट बोर्ड प्रेजेंट मैं करूँ, तो यहाँ पे देखिए आपके पास कुछ एलिप्सेस ऑप्शन दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पे जाइए मोर ऑप्शंस में, स्क्रीन पे, कंप्यूटर स्क्रीन पे, यहाँ पे सारे ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं कि भाई आप लेआउट चेंज कर सकते हैं, आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, एक एक करके आप इनको देख सकते हैं, राइट। तो फिलहाल हम देखते हैं व्हाइट बोर्ड, जो कि हमारे काम की चीज़ है, white board, right. White board में जाएंगे, start a new white board, यहाँ पे न्यू व्हाइट बोर्ड हम स्टार्ट करेंगे और हम यहाँ पे न्यू व्हाइट बोर्ड स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे एक स्क्रीन आएगी, तुरंत शेयर नहीं हो गया ये स्क्रीन, याद रखिए। पहले इसे मैं मैक्सिमाइज करता हूँ। तो अभी ये आपके सामने आ चुका है एक व्हाइट बोर्ड। यहाँ पे आप व्हाइट बोर्ड में काम कर सकते हैं, लेकिन व्हाइट बोर्ड ये यूज़र को नहीं दिखाई दे रहा है ना, तो उसे कैसे हम शो करेंगे, मोबाइल पे नहीं दिखाई दे रहा है, तो उसे शो करने के लिए हम क्या करेंगे, बेसिकली हम यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे प्रेजेंट टू meeting ऑप्शन पे जाएंगे, प्रेजेंट टैब टू meeting, राइट। जो मीटिंग चल रही है उसमें ये टैब प्रेजेंट किया जाए और यही टैब प्रेजेंट करना है, बस दिस टैब ओनली, तो शेयर कर दो बस। ओके, अब आप देख पाएंगे मैं मोबाइल स्क्रीन दिखाना चाहूँगा यहाँ पे, मोबाइल स्क्रीन प्लीज़। ओके, यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको ये मोबाइल स्क्रीन में। अब मैं यहाँ पे जो भी ड्रॉ करूँगा, मैं पेंसिल लेके यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ, ये आपको मोबाइल स्क्रीन में भी दिखाई देगा, राइट। ये मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, यहाँ पे इरेजर लेके इसे इरेज कर सकता हूँ, यहाँ पे क्लियर कर सकता हूँ पूरा। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आप स्टिकी नोट ऐड कर सकते हैं, इमेज भी ऐड करना चाहते हैं ऐड कर सकते हैं, यहाँ पे कुछ शेप भी ऐड कर सकते हैं, जैसे सर्कल ऐड करना है, उसमें कलर फिल करना है, ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे दी है उन्होंने। टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं, यानी यहाँ पे लेज़र भी दिया है, जैसे कुछ चीज़ आप दिखाना चाहते हैं, ये लेज़र है, जैसे आप कुछ बताना चाहते हैं लुक एट वो हियर, ये देखिए आपने कुछ इमेज ऐड किया उसके ऊपर कुछ पॉइंट करना है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे है। मतलब इसमें मैं अभी टाइम नहीं वेस्ट करना चाहूँगा क्योंकि बेसिकली ये सारी चीज़ें आपको पता होगी कि भाई इस पर ये करेंगे इरेज हो जाएगा, ये बच्चे बच्चा ओके व्हाइट बोर्ड को यूज़ करना जानता होगा, मतलब हर किसी को नॉर्मली पता होता है ये पेंट के ऑप्शंस कैसे यूज़ करने हैं। बट ये वाइट बोर्ड अभी शेयर हो चुका है स्टूडेंट्स के साथ, और ये वाइट बोर्ड स्टॉप करना है तो यहाँ पे ऊपर देखिए स्टॉप शेयरिंग करके ऑप्शन दिखाई दे रहा है, राइट। स्टॉप शेयरिंग करेंगे तो ये वाइट बोर्ड शेयर होना बंद हो जाएगा। तो यहाँ पे ढेर सारे और भी ऑप्शन है, विजुअल इफेक्ट्स आप दिखा सकते हैं, आपके लोगों की जगह आपको अप्लाई विजुअल इफेक्ट्स देने हैं। तो यहाँ पे विजुअल इफेक्ट जैसे मैं ऑन करूंगा, राइट साइड में आपको विजुअल इफेक्ट दिखाई दे रहे हैं, आप ढेर सारे विजुअल इफेक्ट ऐड कर सकते हैं। मैं आपको एग्जाम्पल के लिए दिखाता हूँ, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे, अब देखिए मेरे बैकग्राउंड में क्या आ रहा है, क्या बात है, ओह ओहो, मैं दूसरा कुछ ऐड करता हूँ, ओहो रेडीमेड चेयर के साथ मैं आ रहा हूँ यहाँ पे, लेकिन चेयर कहीं और, मैं कहीं और, मेरे पीछे कुछ और बैकग्राउंड है, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये विजुअल इफेक्ट्स, क्या बात है, इंटरेस्टिंग। तो आप कहाँ पे बैठ के पढ़ा रहे हो अभी, आप ऐसा पूछोगे, राइट। तो ये इंटरेस्टिंग इफेक्ट्स यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं और ये आप ऑनलाइन पढ़ाते पढ़ाते आपका बैकग्राउंड भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। ये ऑटोमेटिकली एआई टूल डिटेक्ट कर रहा है और आपके जो video है उसके पीछे ये अप्लाई कर रहा है। तो यहाँ पे ढेर सारे फिल्टर्स आप अप्लाई करके देख सकते हैं। इवन आप अपना कंपनी का लोगो ऐड करना चाहते हैं तो आप खुद के कंपनी का लोगो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं बैकग्राउंड में इस तरह से, राइट। तो आप कंपनी का लोगो सिलेक्ट कर सकते हैं, आप यहाँ से विजुअल सिलेक्ट कर सकते हैं, आपको जो बैकग्राउंड आपको अच्छा लगता है वो विजुअल्स भी यहाँ पे आप दे सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे क्लिक कीजिए, कैप्शन वगैरह है, कैप्शन टर्न ऑन ऑफ कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे ऑप्शन है ओपन पिक्चर इन पिक्चर, एक आ, क्या बोल सकते हैं ना, आप मिनिमाइज करना चाहते हैं आपके Google Meet को टेम्पररी तो यहाँ से कर सकते हैं। फुल स्क्रीन करना चाहते हैं, चेंज लेआउट, आप लेआउट चेंज करना चाहते हैं, ये ऑटो लेआउट आ चुका है, आप टाइल लेआउट, मल्टीपल ज्वाइनी है आपके पास, तो आप यहाँ पे कैसे देखना चाहते हैं, मल्टीपल ज्वाइनी तो टाइल, सभी लोग ऐसे है ना बॉक्स बॉक्स में दिखाई देंगे। तो ये आप लेआउट यहाँ पे रख सकते हैं। फिलहाल मेरे पास दो ही ज्वाइनी, तो यहाँ पे इस तरह से आएगा। तो आप ऐसे डिफरेंट इफेक्ट अप्लाई करके यहाँ पे Google Meet को एक इंटरेक्टिव बना सकते हैं। जो आपका video देखने वाला है बोले यार कैसे आया, ओके सर कहाँ पे बैठे हैं, कहाँ पे बैठे हैं सर अभी, <laughs> राइट। तो ऐसा आप Google Meet का यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। ढेर सारी चीज़ें तो मैंने बता दी। अगर आपको कॉल एंड करना है तो यहाँ पे सिंपली लीव कॉल बटन पे आप क्लिक कीजिए, यहाँ से आप कॉल लीव कर सकते हैं। आपने कितने मेंबर्स को ज्वाइन किया है उन सभी को आपको यहाँ पे देखना है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सभी मेंबर्स का। यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं सभी मेंबर को, यहाँ पे चैट वगैरह ऑप्शन भी दिया गया है। हाँ, आप किसी मेंबर को यहाँ पे म्यूट करना चाहते हो तो आप म्यूट ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन आप अनम्यूट नहीं कर सकते। याद रखिए, मैं किसी मेंबर को म्यूट करना चाहता हूँ तो म्यूट ज़रूर मैं कर सकता हूँ, लेकिन मैं अनम्यूट नहीं कर सकता हूँ। अभी यहाँ पे सतीश डवले ये मेंबर अनम्यूट मैं नहीं कर सकता, you can't unmute someone else because उसकी प्राइवेसी भाई, आप किसी को अनम्यूट नहीं कर सकते। हाँ, अगर उसने अनम्यूट रखा है मैं अनम्यूट करता हूँ। और अगर मैं यहाँ पे यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये सतीश डवले जो भी पर्सन है बीच में बोल रहा है, मुझे लेक्चर लेने नहीं दे रहा है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और मैं बोलूँगा म्यूट। तो मैं म्यूट कर सकता हूँ लेकिन अनम्यूट नहीं कर सकता, याद रखिए। अनम्यूट तो वो खुद से करेगा तभी होगा, राइट। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी कि भाई किस तरह से आपके meeting में पार्टिसिपेंट रहेंगे तो वो कैसे दिखाई देंगे, कहाँ पे कैसे म्यूट अनम्यूट होता है। आप किसी को चाहिए तो रिमूव कर सकते हैं कॉल से, यहाँ से भी ये दिखाई दे रहा है ऑप्शन आपको। तो Google Meet की आइडिया मैंने दी दी, ओवरऑल Google Meet आपको कैसे यूज़ करना है आप एक बार यूज़ करके देखिए। मैं तो हमेशा यूज़ करता हूँ, किसी को भी कुछ चीज़ एक्सप्लेन करना है तो, तो आप भी यूज़ कीजिए आज से। video अच्छा लगा है तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। डिस्क्रिप्शन में जाइए, मेरे ढेर सारे और भी चैनल है, उनकी लिंक मैंने आपको दी। अगर आप कुछ नया सीखना चाहते हैं तो ज़रूर सीखिए उन चैनल से भी। मिलते हैं अगले video के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.